दुनिया भर की निगाहें भारत के चावल पर। दरअसल भारत से निर्यात किए गए उबले चावल की कीमतें सीमित सप्लाई और एशियाई और अफ्रीकी खरीदारों की स्थिर मांग के कारण इस सप्ताह रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुँच गई हैं, जबकि वियतनाम और थाईलैंड में कीमतें कम हुई हैं। भारत की पाँच फीसद टूटी हुई उबली हुई किस्म इस सप्ताह रिकॉर्ड 533 डॉलर से 542 डॉलर प्रति टन पर कारोबार करती दिखाई दी, जो कि पिछले हफ्ते 525 डॉलर से 535 डॉलर पर कारोबार कर रही थी। ऐसे में जानकारों का कहना है कि बाजारों में सप्लाई फिलहाल सीमित है, क्योंकि सरकार की धान खरीद निजी खिलाड़ियों के लिए बहुत कम छोड़ी जा रही है। इसके अलावा नए सीजन की फसल की चावल मिलिंग अभी चल रही है, जिससे मिल चावल की सप्लाई कम हो गई है। ऐसे में भारत के चावल उत्पादन में आठ वर्षों में पहली बार इस वित्तीय वर्ष में गिरावट की उम्मीद है, जिससे नई दिल्ली द्वारा चुनावों की अगुवाई में खाद्य कीमतों को कंट्रोल करने के लिए अनाज के निर्यात पर अंकुश लगाने की संभावनाएं बढ़ गई हैं। उधर वियतनाम का पाँच फीसद टूटा हुआ चावल 630 डॉलर प्रति मीट्रिक टन पर कारोबार करता दिखाई दिया है, जो कि एक हफ्ते पहले छह सौ तिरपन डॉलर प्रति टन पर था। वहीं व्यापारियों का कहना है कि घरेलू सप्लाई कम है, जमा हो रही है और मेकांग डेल्टा से फसल आंशिक रूप से आनी शुरू हो चुकी है और जो कि मार्च में चरम सीमा पर पहुंचने की उम्मीद है। ऐसे में हो ची मिन्ह सिटी के स्थित व्यापारियों का कहना है कि व्यापारिक गतिविधियां फिलहाल धीमी हैं, क्योंकि खरीदार आगामी शीतकालीन वसंत फसल से मजबूत सप्लाई की उम्मीद में कीमतों में और गिरावट का इंतजार कर रहे हैं। वहीं बैंकॉक के व्यापारियों का कहना है कि कमजोर बाट के कारण कीमतें नरम हो गई, हालांकि घरेलू गतिविधियां थी और इंडोनेशिया से 5000 टन का नया ऑर्डर मिला, जिससे कीमतों में तेजी आई। उधर बांग्लादेश में अच्छी पैदावार और रिकॉर्ड भंडार के बावजूद पिछले सप्ताह चावल की कीमतों में तेज वृद्धि देखने को मिली, जिसके कारण प्रधानमंत्री शेख हसीना को चावल जमाखोरों के खिलाफ तत्काल कार्रवाई के आदेश भी जारी करने पड़े। ऐसे में दुनिया भर की नजरें भारतीय चावल पर टिकी हैं। Bureau report, market times TV.